डॉट कॉम मैं हूँ nia नवदीप कौर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ कि हाथ से कभी सिलाई करनी पड़ जाती है या फिर डिज़ाइनिंग के लिए भी हम हाथ से किस तरीके से stitching कर सकते हैं, वो भी मशीन की तरह। और फ्रेंड्स, ऑफ कोर्स ये आपके काम आई कभी अगर हम कहीं गए हैं और हमारे पास मशीन नहीं है और कभी कुछ उधड़ गया है तो उसको स्टिच करने के लिए, या फिर प्रॉपर ड्रेस अगर आप अपने घर पे बनाना चाहते हैं और आप बिना मशीन के हैंडमेड बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके काम आएगी। सबसे पहले आप कोई भी कपड़ा ले रहे हैं तो मेक श्योर कि उसको प्रेस कर लीजिए, ठीक है। अगर प्रेस नहीं कर पा रहे हैं अगेन तो इसको हल्का सा फोल्ड करके, मेरी ये ट्रिक रहती है हमेशा कि हल्का सा ऐसा फोल्ड करके इस तरीके से इसको मैं ना इकट्ठा कर लेती हूँ, ऐसे ऐसे करके इकट्ठा कर लेती हूँ और फिर इसको जैसे दबाती हूँ तो भी इस पर क्रीज बैठ जाती है। तो ये दो तरीके आपके पास। सबसे पहले अगर आप बिगनर हैं तो आपको इस टाइप के स्टिचेस आनी ही चाहिए सो that आप इजीली स्टिच कर पाएँ। तो चलिए आइए अब हम अपने प्रोजेक्ट की तरफ आते हैं और सीखते हैं कि कैसे हम करेंगे, ठीक है। सो, अभी मैं इसके तरफ ले आती हूँ आपके, ताकि आप अच्छे से सीख पाएँ। जी। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इसको प्रेस कर लिया और अब हम धागा ले लेंगे और आप चाहें तो इस तरीके की स्टिच भी कर सकते हैं दूर दूर। ये आपके डिज़ाइनिंग के लिए काम आएगी, जैसे हमें दिखाना है कि हमने इसमें डिज़ाइन बनाया है, या फिर जैसे मशीन वाली होती है एग्जैक्टली सेम वैसे भी कर सकते हैं। अभी मैं सबसे पहले आपको मशीन वाली करके दिखाती हूँ। ऐसा जब हमने रख लिया तो मेक श्योर कि कॉर्नर्स पे अच्छे से हर तरफ से इक्वल गैप ही होना चाहिए। तो अगर आप इसको स्टार्ट कर रहे हैं, अगर कॉर्नर से स्टार्ट कर रहे हैं तो कॉर्नर से स्टार्ट कर लेते हैं। आप उल्टी साइड से देख सकते हैं, यहाँ से मैंने धागा लिया, इसके अंदर डाला और अब यहाँ पे एक बार ही नीचे से उठाया, फिर उसके बाद धागे को सेम डिस्टेंस ही रखेंगे और इसके थोड़ा सा आगे सेम डिस्टेंस पे ही लेकर आएंगे और ऐसा चला दिया। अगली बारी क्योंकि ये कॉर्नर का स्टिच था, क्योंकि यहाँ पर ये आ रहा है, अगली बारी इसके बिल्कुल हल्का सा आगे से हम डालेंगे और फिर सेम डिस्टेंस ही रखेंगे नेक्स्ट टाइम और इसको आगे ले आएंगे। मैंने अभी आपको दिखाने के लिए धागा डबल डाला है, आप इसे एज अ कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप डबल डालेंगे तो, अगर आप सिंगल डालेंगे तो प्रॉपर सिलाई वाली सिलाई हो जाएगी मशीन वाली, तो आप उसको एज अ सिलाई भी ले सकते हैं। अब इस तरीके से डबल डालेंगे तो एंकर थ्रेड की तरह आप इसको एज अ कढ़ाई के रूप में यूज़ कर सकते हैं। अब हल्का सा उसी के आगे हमने डाला और सेम डिस्टेंस इसके आगे ले गए और इस तरीके से इसको स्टिच किया। तो देखिए ये कढ़ाई की तरह इसको पूरे को स्टिच करता चले जा रहे हैं हम। इसके अंदर ही डाला हमने और इसके आगे ले गए और इस तरीके से नॉर्मल धागा है फ्रेंड्स, और यही इतना ब्यूटीफुल लग रहा है जैसे कि एंकर थ्रेड हो। इसके अंदर अगेन डाला, इसके आगे ले गए सेम डिस्टेंस पे, और लीजिए इससे आपको बिल्कुल खूबसूरती से गैप भी सेम रखना आ जाएगा। और फिर इधर डाला इसके अंदर और फिर इसके आगे ले गए। आप ऐसा फ्रंट साइड से भी कर सकते हैं। और लीजिए हमारी सिलाई देखो कितनी खूबसूरत आ रही है। और ऐसे ही आप पूरे में सिलाई भी कर सकते हैं। अगर आप सिंगल धागा डालेंगे तो मेरी तरह डबल धागा डालेंगे तो ये आपका ये हो जाएगी डिज़ाइनिंग। सो इस तरीके से डिज़ाइनिंग हो जाएगी। जैसे मैंने इस साइड पे किया हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ। इसके बिल्कुल आगे लेकर जाएंगे और इक्वल लेकर जाएंगे और लीजिए हमारी डिज़ाइनिंग हो गई। पीछे से कुछ इस तरीके से दिख रहा है। इस चीज़ को आप बैक में रखेंगे, ये चीज़ जो मैंने फ्रंट में की, ये चीज़ मैंने बैक में की है, इसको फ्रंट में करेंगे तो आपका ज़्यादा सुंदर आएगा। अब ये वाली stitching, ये वाला डिज़ाइन अगर आपने डालना है अपनी किसी ड्रेस के ऊपर तो ये कैसे डालेंगे, अब ये सीख लेते हैं। मैं इसी के आगे कंटिन्यू कर देती हूँ। इसको तो कुछ भी नहीं करना, ये तो सबसे आसान है। बस अपने हाथ को डबल धागा डालिए और इक्वल डिस्टेंस पे इसको डालते जाइए और ये तो बहुत ही फास्ट डल जाएगा ऐसा। तो इस केस में आपका डिज़ाइन बन जाएगा। और अगर आप ये दो धागे लेंगे, एक धागा इसके अंदर अंदर डाल देंगे तो आपका और भी बढ़िया डिज़ाइन आ जाएगा। लीजिए ऐसा करके ये तो हमारा डिज़ाइन बन गया। इसके लिए आप चार तय लगा के अगर धागा डालेंगे बीच में तो इस तरीके से और खिला खिला आ जाएगा। अब मैं फ्रेंड्स दिखाती हूँ कि हम इसी तरीके से धागों से और कैसे स्टिचेस कर सकते हैं अपने हाथ से ही। तो बिल्कुल हल्का सा नीचे लेंगे और इसको ऊपर ले जाएंगे, तो ये तुरपाई कहलाती है। ऐसा करके फिर बिल्कुल हल्का सा इसके नीचे लेकर जाएंगे और इसके ऊपर ले जाएंगे। अगर आपको तुरपाई करनी हो तो अगेन आप हाथ से ही मशीन से बढ़िया तुरपाई कर सकते हैं। यस, काफ़ी बच्चों को, लोगों को पता नहीं है कि मशीन में भी तुरपाई का ऑप्शन होता है। आजकल आ रही है वाइट वाली मशीन, उनमें भी तुरपाई का ऑप्शन है। इस तरीके से हमारी तुरपाई भी हो जाएगी। बिल्कुल हल्का सा धागे को अंदर डालेंगे और फिर बाहर निकालेंगे। आज मैंने आपको एक ही वीडियो में तीन टाइप के स्टिचेस बताए हैं और ऐसा करके हम पूरे में तुरपाई कर सकते हैं। अगर आपके पास silai machine नहीं है या फिर आप फटाफट कहीं पे भी इमरजेंसी में फंस चुके हैं और आपको अपने ड्रेस को ठीक करना है तो आप ये वाली स्टिच का यूज़ करेंगे। आप डिज़ाइनिंग डालना चाहते हैं बिल्कुल ऐसी, तो आप इस स्टिच को यूज़ करेंगे जैसे कि इस कुर्ती में डाली हुई है हमने, और बीच-बीच में ये मोती डाल देंगे तो इससे और भी बढ़िया डिज़ाइनिंग आ जाएगी। अगर आप तुरपाई करना चाहते हैं तो इस तरीके से हम तुरपाई कर सकते हैं। पीछे हल्का सा आता है, ज़्यादा नहीं आता, इसका बारीक सा आता है, सिर्फ एक टांका पीछे लिया जाता है और ये पीछ ये हमारी तुरपाई हो जाती है। सो फ्रेंड्स, आ जाते हैं आप अपनी तरफ।
तो और बताइए फ्रेंड्स, आपको आज का ट्यूटोरियल कैसा लगा एंड अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा, ठीक है। सो घर पे बैठे ही आप इस तरीके से बिना silai machine के भी इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। Thank you so much and अपने प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर छोड़ के जाइएगा कि आपने इनमें से कौन सा वाला स्टिच ट्राई किया है। और लास्ट में अगर इसको बाहर निकालना हो अपनी सुई से तो इसका तरीका है, सुई को हल्का सा ही अंदर डालिए किसी भी स्टिच के लिए, हल्का सा अंदर डाल के उसको बाहर निकालिए और ये बन जाता है लूप, ये दिख रहा होगा, इसके अंदर से निकालिए। अब ये पक्का हो गया और अब आपका धागा कहीं नहीं जाएगा। इसके बाद आप इसको काट सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से लास्ट में पक्का कर लेते हैं। सो, इसी तरीके से वीडियोस को देखते रहिए, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा एंड हमेशा खुश रहिए। Be happy, stay blessed. Thank you so much and meet you soon. जल्दी ही आपको मिलते हैं। और क्या सीखना चाहते हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट टाइम लेकर आ सकूँ। Thank you.